कि अंकूर विल्कम बैक टो चैनल दोस्तों मैं अभी वारांसी एरपोर्ट पे और ट्रेवल करने जा रहा हूं बैंगलोर के लिए और यह 2021 की मेरी पहली जर्नी रहेगी तो आये चलते हैं एरपोर्ट के अंदर और देखते हैं फ्राइट जर्नी अपनी कैसी रहने वाली है मैं अभी एरपोर्ट के बहार हूं और आप देख सकते हो यहां का व्यूट में बहुत ही बड़े में है वारांसी एरपोर्ट और बहुत त्यारा है आये दीरे दीर अंदर चलते हैं और आफ्टर लॉकडाउन 2021 में क्राउट पहले से अधिक दिखने लगी है बहुत सारे ट एरपोर्ट के अंदर जाने के पहले प्रिकास बहुत जोगरी है यहां पर डिपार्चर के लिए दो गेट है डीटू एंड देर इस टीवन तो डीटू अभी क्लोज रहा है तो हम जाएंगे डीवन की तरफ और वहां से अंदर जाते हैं एरपोर्ट के तो यह है डीवन गे टिकेट बुक नहीं किया आपको एमर्जंसी में जाना है तो यहां पर आपको यह सारे टिकेट काउंटर्स देखने को मिल जाएंगे जहां से आप अरजेंट में टिकेट निकाल सकते हो फ्लाइट की और आप देख सकते हो 26 जैनुवरी यानि रिपब्लिक डे के सिलिबेशन के लिए यह सारी डेकोरेशन जो है एरपोर्ट पर हो रहती है तो टिकेट स्केंट करागे मैं एरपोर्ट के अंदर आ चुका हूं और अब जो लगेज आप देख सकते हो यह लगेज को मुझे करना है ड्रॉप तो लगेज ड्रॉप कर लेते हैं फटाफट उसके लाद में फ्री हो जाओंगा तो मुझे और टाइम मिल जाएगा वीडियो बनाने के लिए इसके दरू मैंने प्रिंट निकाल लेए अपना टिकेट का सो देट मुझे काउंटर पर नहीं जाना रहा है मैं यह पाजे नहीं था तो मुझे कुछ खास टेंशन नहीं लेना पड़ा है वेट का उपर नीची और जमा करने के बाद मुझे इंडिगो ने यह दिया हुआ है और कोरोना वाइरस सेफ्टी जिसमें मास्क है और यह हेट का पूरा शिल्ड रहेगा और सैनिटाइजर के आप दे जाएंगे सेक्यूर्टी चेकिन कराने के लिए अंदर उसके बाद का जो प्रॉसेस है देखते हैं अभी क्या सीन है तो अल्मॉस्ट खाली खाली अरपोर्ट है अभी पहले जैसे रश्ट देखने को नहीं मिल रही है और आप देख सकते हो यहां पर अल्टरनेट बैठने क बैठें तो ऐसे आपको पूरे एरपोर्ट पर ऐसे सिस्टम जो है आपको देखने को मिल जाएंगे है कि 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 अपनी सेक्यूर्टी चेकिन हो गई है यार लाइन बहुत लंबी थी तो थ्वा टाइम लगा है होने में कि सारे लोग आ गहते हैं और एक फ्लाइड भी थी टेली की तो उसके लिए सारे लोग चे तो पहले उनका हुआ उसके बाद अपना नंबर आया बैंग्नुर्वालों का और अराम से बैठ गया हूं है शाम के भी 5.30 हो रहा है और 7 पीम की मेरी फ्लाइड है तो अभी टाइम है अपने पास ला और आप देख सकते हो यह साइड मैं शॉप भी है तो आपको यहां का वारांसी एर्पोड के यो जो शॉप है आप को दिखा देता हो तो आपको कौन कौन शी ही देखने मभी मातने ही हिस वा परचेस कर सकते हो लगनौ चिकेन शॉप स्वत को रंशा कास बग बट यह व ब्लू, माननेवर, और हाई डिजाइन, बहुत सारे शॉप्स हैं आपर, जैसा कि आप देख सकते हो, बट मुझे कुछ भी पर्चेस नहीं करना है, सिर्फ जाना है, अगर आप आते हो तो आप पर्चेस करना है, इन सारे शॉप्स के अलावा एक जो शॉप्स है मुझे बहु यहां पर सारी चीज़े यूनिक है, यह है अशोकिस्तम, भारत का सत्मे हो जायते हैं, बहुत ही प्यार आई है, और यह हमारे गनपती बप्पा मोरिया, जाना है, एक बात और शेयर करना चाहूँगा, जब आप पब्लिक में व्लोगिंग करते हो ना, जैसे मैं एरपोर्ट पे हूँआ वीडियो बना रहा हूँ, तो लोग मुझे ऐसे देख रहे हैं कि यह क्या कर रहा है, किसे बात कर रहा है, क्या हो गया इसको, तो यह वाली जैसे फिलिंग बहुत बेकार होती है, उनको मैं क्या होता हूँ, मैं किस काम के लिए वीडियो बना रहा हूँ, खेर समझ जाएंगे वीडियो देखने के बाद, और कबूतर भी फ्लाई करने वाले हैं, यह देखो, एरपोर्ट के अंदर, शायद इनको भी कहीं जाना होग वह स्टेर्स के तरू तो अभी वारांसी से मुंबई के लिए फ्लाइट है, बैंगलोर के लिए है, और डेली के लिए है, बैंगलोर वाली साथ बजे की है, समय पर, बट अभी तक बोर्डिंग हुआ नहीं है, तो इसका एवेट कर रहा हूँ मैं, बोर्डिंग शुरू हो बोर्डिंग, तो मुझे कोई भी बस नहीं लेकर जाएगी, फ्लाइट तक मुझे खुडी जाना है, पैदल पैदल, और वहाँ पर आप देख सकते हो, रही फ्लाइट, और वहाँ पर देख सकते हो, यहाँ का, बहुत पॉल्ड है अभी, वारांसी में टेमरेचर लिए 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 फड़ जाना है, दोस्टो अफर टावली अफर यहाँ अरफ आप आप एल्ड यहाँ आप देख से लागेजे लेते हैं, उसके बाद निगलते हैं उटसाइट अपना लगेजाए बेट नमबर 7 तो बेट नमबर 7 आगे उज़ अगे है, दर पही लाँ ब कि यहां का वेदर बहुत ही प्यारा है अभी यहां पर टेंपरेचर जो है 21 डिग्री है तो मैं अभी 10 डिग्री से 21 डिग्री वाया हूं तो काफी सुकून मिल रहा है पूरे फ्लाइडर मैं सोते हुगाया हूं कब आगया बैंगोर पता ही नहीं चला है हूप आपको यह मिलते बहुत जल्द इसी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक के ऐर बाए बाए